मंदिर कौन जा सकता है, कब जा सकता है, और कब नहीं जा सकता है मंदिर कौन जा सकता है जा सकता है, कब जा सकता है, और कब नहीं जा सकता है समीती पर असम के मुख्य मंत्री पर दवाव है और हम सब चानते हैं असम के मुख्य मंत्री पर किसका दवाव होता है मैं और लोकल में जा सकते हैं नहीं तो यह जा सकते हैं मैं नहीं जा सकता है तो मैंने क्या गलती किया? शंकर देव जी जो असाम का कल्चर है, असाम की हिस्ट्री है, असाम का सोचने का तरीका है, उसके प्रतीक है, सबसे बड़े प्रतीक है, हमने सोचा था कि अगर हम असाम आएंगे, तो उनके सामने सिर्जुकाना चाहिए, इसलिए हम उनके मंदिर जा रहे थे, वहां पर हमें पर्मिशन मिली थी, मगर सरकार ने आज रोक दिया हमें, मगर ठीक है, हम उनकी सोच का पालन करेंगे, अपने काम में उनकी सोच का प्रयोग करेंगे. वो सब धर्म, सब जात, सब भाशाओं को एक साथ लेकर चलते थे, दिल में उनके करुणा थी, तो वो एक जीने का तरीका है, और उसका हम पूरा समर्थन करते हैं, और उस प्रकार से हम जीना चाते हैं, वो आज जो हिंदुस्तान में हो रहा है, जो देश को बाटा जा रहा ह हैं, नफरत फिलाई जा रही हैं, वो उनकी सोच के खिलाफ है, और यह जो हमारी यात्रा है, शंकर देव जी की फिलोसिफी की यात्रा है है, हम बाटा है। एक महिला मेली जो पूरने की हम नावल जी के लिए एक अमुसा हम लायत तो उसी के होते हम आपके शक्ते देंस्तान को जन्प साथ से दे रहे हैं मैंने सोचा था अगर हम असाम आए हैं तो उनको रिस्पेक्ट करना चाहिए हम भी उनी के रास्ते पे चलते हैं लोगों को जोडते हैं नफरत नहीं फैलाते हैं तो वह हमारे लिए एक गुरू जैसे हैं हमें डाइरेक्शन देते हैं तो मैंने सोचा कि जाके मैं वहां मत्था टेख लूँ उनका इंविटेशन आया था ग्यारा तारीक को इंवाइट किया था मगर फिर यहाँ पे हमें कहा गया कि कोई लॉएन और्डर की सिचुएशन है गौरफ गोगोई जी जा सकते हैं बाकि सब लोग जा सकते हैं सिरफ राहुल गांदी नहीं जा सकता तो पता नहीं कोई ना कोई कारण होगा जब मौका मिलेगा मैं जाओंगा और मेरी सोच है कि जो शंकरदेव जी ने कहा था जो रास्ता दिखाया था उसी रास्ते पर देश को और असाम को चलना चाहिए